Hello my YouTube family, आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा मैजिकल रेमेडी शेयर करूंगी जिसको इस्तेमाल करने से आपको गजब का रिजल्ट मिलेगा। और मैं आपको बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ कह सकती हूँ, आप इसे एक बार इस्तेमाल करके देखिए, उसके बाद ही इस रेमेडी के ऊपर आप बिलीव करिए। यानी कि आज के वीडियो में आप लोगों को मैं दिखाऊंगी आप कैसे घर पे आसान तरीके से बिना खर्चे करे अपने बालों को केराटिन ट्रीटमेंट दे सकते हैं। जब भी आपके बाल बहुत ही फ्रीजी, ड्राई और डैमेज हो जाते हैं तो आप सोचते हैं हम पार्लर चले जाते हैं और इनको ट्रीट करते हैं। जब आप इन फ्रीजी बालों को पार्लर में ट्रीट कराने के लिए जाते हैं तो इसका प्राइस कितना होता है मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। और जिन लोगों ने अपने बालों में स्मूथनिंग, स्ट्रेटनिंग और केराटिन ट्रीटमेंट कराया है उनको पता होगा बाद में क्या होता है बालों की दशा। देखिए, मैं आपको ऐसा नहीं कह रही हूँ कि आप पार्लर मत जाइए, कभी कभी हमारे पास उतना टाइम नहीं होता पार्लर जाने के लिए और कभी कभी हम अपने बालों को इतना महंगा ट्रीटमेंट हमेशा नहीं दे सकते। इसके लिए मैंने कहा आप घर पे इसे बनाइए और अपने लिए ट्राई करिए, जो कि 90% आपको यहाँ पे पार्लर जैसा ही रिजल्ट मिलेगा। तो चलिए देखते हैं क्या करना है, कैसे करना है और कितना क्वांटिटी में करना है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है। अभी मैं इसमें कुक्ड राइस डालूंगी। अगर आप इसे फ्रेश बना सकते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। चावल को कुक करने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए मैंने यहाँ पे ऑलरेडी कुक चावल ले लिया है और अभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूंगी। आप अपने बालों के लिए थोड़ा ज़्यादा भी बना सकते हैं, आप अपने हेयर के अकॉर्डिंग यहाँ पे थोड़ा सा और ले सकते हैं। फिर मैं इन्हीं बॉयल चावल को थोड़ा सा और कुक करूंगी। 5 मिनट के अंदर ही हो जाता है क्योंकि ये ऑलरेडी बॉयल्ड राइस है। गैस को बिल्कुल धीमी आंच में रखना है और चम्मच को आप चलाते रहिए। जब इसका पानी थोड़ा सा थिक हो जाएगा आप गैस को ऑफ कर लीजिए और इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख दीजिए। थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद अभी मैं इसे ग्राइंड कर लूंगी। मैंने ग्राइंड कर लिया है, आप चाहे तो इसे स्ट्रेन कर सकते हैं ताकि इसमें जो भी लम्ब्स है ना वो सब चले जाएंगे और आप इसे स्मूथली अपने बालों में अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं इसमें एक बड़ा चम्मच कस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ, एक बड़ा चम्मच ऑलिव ऑयल डाल रही हूँ और हाँ, आपको इसी में एक चम्मच शहद भी डालना है। सॉरी, मैं वीडियो में दिखाना भूल गई थी, मैंने यहाँ पे एक चम्मच शहद भी डाला है। और सारे चीज को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आपका गजब का केराटिन Cream बन के बिल्कुल तैयार है। Cream तो कोई भी बना लेंगे क्योंकि इतना आसान जो है, लेकिन इसे लगाने की तरीका सबसे इम्पोर्टेंट है। आप इसे सही तरीके से लगाइए, उसके बाद आपको जो रिजल्ट मिलेगा ना, आप यकीन नहीं करेंगे कि आपका ही बाल था, इसलिए आप बिफोर आफ्टर का फोटो क्लिक कर लीजिएगा। तो इस Cream को अप्लाई करने से पहले अपने बालों को थोड़ा सा गीला कर लीजिए, फिर अपने बालों को पार्ट करके सेक्शन में ले लीजिए हाथ में, और जैसे हम पार्लर में Cream लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही आपको लगाना है। Cream को लगाने के बाद आपको कॉम्ब भी करना है। सारे बालों में इस Cream को अप्लाई कर लिया है, डन। अभी Cream को अपने बालों में सुखाना नहीं है, इसलिए आप शावर कैप लगा लीजिए। 40 मिनट्स रखने के बाद अपने बालों को थोड़ा सा स्टीम दे दीजिए। आपको 3 से 4 मिनट तक स्टीम देना है। थोड़ा सा गर्म पानी ले लीजिए जितना आप इसे टच कर सके। इसे गर्म पानी में आपको एक टॉवल डिप करना है और डिप करने के बाद आप अपने बालों को इसे टॉवल से स्टीम दे दीजिए, तो आपको आराम से स्टीमिंग मिल जाएगा। फिर अपने बालों को प्लेन वाटर से धो लीजिए ताकि जो भी लम्ब्स है, जो भी डर्ट है, सब कुछ चले जाएंगे। फिर आप शैम्पू का इस्तेमाल करिए। ज़्यादा शैम्पू नहीं लेना है, आप थोड़ा सा ही शैम्पू ले लीजिए और अपने बालों को Wash कर लीजिए। और जब आपके बाल थोड़ा सा सूख जाएंगे आप अपने बालों को धीरे धीरे करके कॉम कीजिए और जब पूरा ड्राई हो जाएगा ना, आप देखेंगे आपके बालों में क्या चमत्कार हुआ है। मैं और ज़्यादा नहीं बोलूँगी, आप खुद इसे पहले ट्राई करिए और जब आपको रिजल्ट मिले तो आके नीचे जरूर कमेंट कीजिएगा। और आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और इस तरह की जेन्युइन रेमेडी के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए।